Hello everyone, welcome back to my channel Tanu Arts Vlog. देखिए आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए ये design लेकर आई हूँ। देखिए ये आपका स्ट्रेट design है। देखिए आपका स्ट्रेट पूरा ऊपर तक जाएगा। देखिए इस design को आप gents हाफ sweater में, gents फुल sweater में, baby sweater में, ladies cardigan में, ladies blouse में, आप किसी भी प्रोजेक्ट में बनाइए। ये design बहुत अच्छा लगेगा। ये design आपका टू रो का है। देखिए टू रो फिर टू रो, इस तरीके से आपको रिपीट करते जाना है अपनी पूरी प्रोजेक्ट में। यही टू रो रिपीट करते जाना है। अगर आप मेरी इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को अभी subscribe कीजिए और subscribe करके ऑल नोटिफिकेशन के बेल को प्रेस कीजिए ताकि आपको हर New video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बैक साइड से देखिए ये design ऐसा दिखता है। चलिए ये design बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए आपको इस design में फंदे किस तरीके से सेट करना है। आप बॉर्डर के बाद फंदे सेट कर लीजिए। देखिए फोर फंदा सीधा, फिर वन फंदा उल्टा, फिर सिक्स फंदों से design बना लीजिए, फिर वन फंदा उल्टा बीन लीजिए, फिर फोर फंदा सीधा, फिर वन फंदा उल्टा, सिक्स फंदा design. इस तरीके से आप फंदे सेट करते जाइए अपने प्रोजेक्ट में। फर्स्ट रो देखिए फ्रंट साइड से, आपको फ्रंट साइड से बनाना है फर्स्ट रो। फर्स्ट फंदे स्लिप कीजिए और बीन लीजिए सीधा। देखिए फोर फंदा आपका सीधा है। फिर ऊन आगे कीजिए, वन फंदा उल्टा बीन लीजिए, फिर ऊन पीछे कीजिए। इस तरीके से आप ऊन को आगे कीजिए डबल करके, देखिए इस तरीके से। और ये देखिए आप जिस फंदे को इस तरीके से खींच सके, इस साइड से आपको नहीं बीनना है, इस साइड से बीन लेना है। देखिए इस तरीके से बीनिए, टू फंदा उल्टा ही बीनना है आपको। देखिए इस तरीके से टू फंदा बीनने के बाद इसे आप एक्स्ट्रा ऊन को खींच लीजिए इस तरीके से। देखिए आपका ये वन design बन गया है टू फंदों से। फिर इसी तरीके से आप बीन लीजिए। देखिए फिर ऊन खींचिए और ऊन इस तरीके से डालिए और फिर बीन लीजिए। देखिए आपका थ्री design बना है टू टू फंदों से। देखिए फिर ऊन आगे कीजिए और वन फंदा उल्टा बीन लीजिए, फिर ऊन पीछे कीजिए और फोर फंदा सीधा बीन लीजिए। देखिए इसी तरीके से आपको बीनना है। फर्स्ट रो वन फंदा उल्टा, फिर इस तरीके से आप ऊन आगे करके design बनाइए। टू फंदा बीन कर आपको एक्स्ट्रा ऊन पीछे खींच लेना है, फिर ऊन आगे कीजिए और design बनाइए। फिर आप ऊन खींचिए पीछे। देखिए इस तरीके से आपको ये design बनाना है। फिर आप वन फंदा उल्टा बीन लीजिए, सिक्स फंदा design बनाने के बाद। देखिए फिर फोर फंदा सीधा बीन लीजिए। और ऊन आगे करके वन फंदा उल्टा। यही आपका रिपीट होता जा रहा है फर्स्ट रो में। बहुत ही इजी, बहुत ही ब्यूटीफुल design है।
लास्ट में फोर फंदा सीधा बीन लीजिए। देखिए आपका फर्स्ट रो कंप्लीट हो गया है। इसी तरीके से आपको फर्स्ट रो बीनना है। देखिए सेकेंड रो में आपको बैक साइड से इस सिक्स फंदे को भी उल्टा बीनना है, इस फोर फंदे को भी उल्टा बीनना है। बस आपको ये उल्टा बीना हुआ फंदा देखिए दोनों साइड के आपको बैक साइड से सीधा बीनना है। वन फंदा ये और वन फंदा ये भी। देखिए सेकेंड रो बैक साइड से फर्स्ट फंदा स्लिप कीजिए, फिर आप उल्टा बीन लीजिए, फोर फंदा उल्टा, फिर ऊन पीछे कीजिए, वन फंदा सीधा बीन लीजिए, फिर ऊन आगे कीजिए, सिक्स फंदा उल्टा बीन लीजिए। देखिए इस तरीके से सिक्स फंदा उल्टा बीना गया है। फिर ऊन पीछे कीजिए, वन फंदा सीधा बीन लीजिए, फिर ऊन आगे कीजिए, फोर फंदा उल्टा बीन लीजिए। आपको इसी तरीके से सेकेंड रो बीनना है। ध्यान से देखिए ये डिजाइन। ऐसे ही आपको सेकेंड रो बीन लेना है। देखिए देखिए आपका सेकेंड रो कंप्लीट होने जा रहा है।
देखिए आपका सेकेंड रो कंप्लीट हो गया है। इस तरीके से आपको सेकेंड रो बीनना है। देखिए ये डिज़ाइन बनकर तैयार है। आपको यही टू रो रिपीट करते जाना है अपनी प्रोजेक्ट में। अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। अगर आप अभी तक मेरे इस चैनल को Tanu Arts Vlog को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब कीजिए। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं ऐसे ही न्यू डिज़ाइंस के साथ अगली वीडियो में।